जय माता दी दोस्तों, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत आप लोगों का हमारे चैनल अभी एलेक्स व्लॉग्स पर। आज हम जाने वाले हैं श्री जीवदानी माता जी के मंदिर, जो कि मुंबई के विरार में स्थित है। बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है, तो वीडियो के एंड तक बने रहिए। ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
हम लोग भी बैठ चुके हैं, अब हम भी पीछा करेंगे अभी भाई का।
पुराणों के अनुसार यह मंदिर बहुत पुराना है। इस मंदिर को पांडवों ने अपने वनवास के समय में बनाया था।
कैसे हो भैया? पहले पहुंच गए। जय माता दी, जय माता दी गाइस।
रास्ते में बहुत सारी पूजा सामग्री की दुकानें हैं जो कुमकुम, पाउडर, नारियल, फूल, चूड़ियां, प्रार्थना सी डी और डी वी डी सहित पूजा सामग्री बेचती हैं। मां जीवदानी मंदिर विरार में जीवदानी पहाड़ी पर स्थित है। ये पहाड़ पर स्थित विरार का सबसे महत्वपूर्ण लैंडमार्क है। जीवदानी मंदिर रविवार और त्योहारों के दौरान हजारों भक्तों को आकर्षित करता है। ये देवी जीवदानी के अपने एकमात्र मंदिर के लिए पूरे देश में प्रसिद्ध है, जो शहर के पूर्वी हिस्से में एक पहाड़ी के ऊपर जमीनी स्तर से लगभग तेरह सौ पचहत्तर सीढ़ियां ऊपर स्थित है।
है बहुत बहुत ज़्यादा थकान हो गई है, बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेट होता बंदा, तो ये पीना पड़ता है। ये पी लिया कीजिए जब आप आओ यहाँ पे तो ये पी लेना, नींबू पानी या गन्ने का जूस लिक्विड पीते पीते जाइए आप। हाँ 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 मजा ही आ गया भाई, हाँ ठंडक पड़ गई।
द्रमिल द्रमिल,
और रास्ते में कुछ खाने पीने की दुकानें भी हैं, जहां आप रुककर कुछ खाने पीने के बाद यात्रा कंटिन्यू कर सकते।
पानी की बोतल भी ले लेनी चाहिए और गन्ने का जूस भी पी लो, वरना बूम बाम शूम शाम हो जाएगा। भैया ऑलमोस्ट आ चुके हैं, बहुत ज़्यादा ऊपर है, पता नहीं कितना, बट ठीक है,
अभी थोड़ा मेरे को अच्छा लग रहा है नींबू पानी वगैरह पी के ना, अभी पता नहीं कितनी ऊपर जाके फिर से जान निकल जाए।
अच्छा लग रहा है। ठीक है बस जाए,
तो गाइस पी पी के जाने का, पानी साथ लेके आइएगा प्लीज, बहुत मुश्किल होने वाला है।
अभी तो और ऊपर जाना है भाई, बहुत ऊपर है।
बहुत ही बहुत ही मजा आ रहा है गाइस, एक नंबर। बार बार बोल रहा हूँ, पानी वानी पीते, नींबू पानी पीते चढ़िए आराम से, पूरा आराम करके चढ़िए, जल्दबाजी शो फ्लैक्स मत मारिए यहाँ पे। बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है, दिख, दिख नहीं रहा शहर के चक्कर में। ऊपर जाके व्यू दिखाएंगे आप लोगों को बिल्कुल, जब ऊपर पहुंच जाएंगे पूरा शहर दिखाएंगे आपको।
वो शहर दिखेगा।
यहाँ से व्यू क्लियर नहीं आ रहा ना, इसलिए तो ऊपर जाके मिलते हैं। गाइस सही टाइम पे आए हम लोग, पर रश नहीं है बिल्कुल भी, खाली पड़ा नहीं तो ये सारी चीज़ें लाइन में भरी रहती हैं।
और वो गुरु तो थका ही नहीं बिल्कुल भी।
ये बिग बॉस तो थका ही नहीं है, तो पूरा भरा रहता है ऐसे लाइन लाइन लगा करके ऊपर जाके। सही टाइम पे आए हम लोग।
इस मंदिर में हर साल रोजाना बहुत से भक्त आते हैं, मगर इस मंदिर में नवरात्रि के नौ दिन और दशहरा यहाँ के मुख्य समारोह रहता है, जिसे देखने के लिए भक्तों की भीड़ उमड़ी रहती है। यहाँ पर जीवदानी मंदिर के साथ अन्य और मंदिर भी है, जैसे गौ माता जी का मंदिर, काल भैरव जी का मंदिर, महाकाली जी का मंदिर और बरोंडा माता जी का मंदिर।
यहाँ एक शिला है जहाँ लोग सिक्का चिपकाकर अपनी मनोकामनाएं मांगते हैं। ऐसा मानना है कि अगर सिक्का चिपक गया तो मनोकामना पूरी हो जाएगी, नहीं तो सिक्का नीचे गिर जाएगा। यहाँ एक पंछियों का बहुत बड़ा पिंजरा भी है, जिसमें बहुत सारे अलग अलग प्रकार के पंछी हैं।
तो गाइस फाइनली हमने कर लिए हैं जीवदानी माता जी के मंदिर के दर्शन और अब हम जाने वाले हैं केबल कार के थ्रू नीचे, क्योंकि बहुत लग रही है भूख। अगर हम पैदल गए तो भाई साहब पता नहीं कब पहुंचेंगे।
भाई बहुत एनर्जी डाउन हुई है भाई, चढ़ चढ़ के भाई बहुत ऊपर है। अभी कुछ खाएंगे नीचे जाके, एनर्जी लेवल डाउन हो गया, केबल कार में चलेंगे अब तो। अब उसका भी दिखा देंगे एक बार क्या वो कैसा है, क्या प्राइस है, क्या है उसका। तो चलते हैं वहां पे, अभी आइए साथ में।
बट ये नहीं थकता भाई, गुगरू नहीं थकता कभी।
बिग बॉस।
हाँ, बिग बॉस नहीं थकता कभी अपना।
तो गाइस ये ये ट्राम की टिकट है रोपवे की, यहाँ से टिकट मिलती है, एक तरफ की सौ रुपये टिकट है। तो गाइस अभी हम आ गए हैं रोपवे में, बहुत ही बड़ा, मैंने सोचा नहीं था इतनी बड़ी होगी। वहां से लेकर यहाँ तक का रोपवे कम से कम पचास से साठ लोग बैठ सकते हैं इसके अंदर, पचास से साठ लोग बैठ सकते हैं। नीचे का व्यू देखिए भाई साहब, कितना खतरनाक व्यू है।
पुराने रोपवे को अब अधिक उन्नत और सुरक्षित रोपवे द्वारा बदल दिया गया है, जिसे जीवदानी फनिक्युलर ट्रेन कहा जाता है। ये एक पारदर्शी छत और किनारे वाली मिनी सिंगल कंपार्टमेंट ट्रेन है। पारदर्शी छत और किनारे होने की वजह से बाहर के शानदार दृश्य का आनंद ले सकते हैं। मंदिर तक पहुंचने के लिए इस ट्रेन में मात्र सात मिनट लगते हैं।
तो गाइस फाइनली हम लोग आ चुके हैं नीचे, हमने कर लिए हैं दर्शन जीवदानी माता जी के। बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहा हमारा। जाते समय हम सीढ़ियों से गए थे, आते समय रोपवे से आए हैं। आप लोग देख रहे होंगे पीछे, ताकि हम दोनों रास्ते आपको दिखा सकें।
और अब इसके बाद में बहुत ज़्यादा भूख लग चुकी है हमें, मतलब चढ़ाई बहुत ज़्यादा थी और हम चुके हैं अब यहाँ पे थक। अब हम जाएंगे घर पे या तो सीधा, या फिर बीच में अगर कुछ मिल गया तो खाते हैं। उसके बाद में अगर आपने वीडियो यहाँ तक देख ली और आपको पसंद आई है तो please do not forget to like और सब्सक्राइब The channel.
सब्सक्राइब।
और अगर कोई भी पार्ट आपको अच्छा लगा हो व्लॉग का तो आप कमेंट में हमें बताइए, ताकि हम और अच्छे अच्छे व्लॉग्स आपके लिए ऐसे ही लाते रहें। तो thank you so much for watching.
तो दोस्तों ये थी वीडियो श्री जीवदानी माता जी के मंदिर की। आप लोगों को वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएगा, और अगर वीडियो अच्छी लगी तो ऐसी और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। माता रानी सबकी मनोकामनाएं पूरी करे। अगली वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय श्री राम, जय माता दी।